Hello students, welcome to your YouTube channel GYAN GURU ACADEMY. Dear students, आज हम बात करने वाला, आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ टेंथ की जो पोएट्री है उसमें बात करेंगे बच्चों पहले चैप्टर the fountain, जिसके लेखक हैं जेम्स रसल लावेल। इसके बारे में हम बात करेंगे बच्चों central idea. आज हम क्या पढ़ेंगे? Central idea of the poem. Central idea हमें पढ़ना क्यों पड़ रहा है पहले ये समझ जाइए। आपका जो बोर्ड एग्जाम होता है बच्चों यूपी बोर्ड का, उसमें सिलेबस में दिया हुआ है central idea भी आपका, जो कि आपके पोएम वाले सेक्शन से हर सेक्शन का एक central idea केंद्रीय भाव होता है, ठीक है। तो वो पूछता है आप लोग का तीन नंबरों में, कितने नंबरों में पूछता है बच्चों central idea आपका? ईच central idea, प्रत्येक central idea तीन नंबर का है और एक ही central idea लिखा, लिखना होता है, दो तीन ऑप्शंस होते हैं या फिर उसके जगह पे आपको पोएम लिखना होता है। क्लियर है? तो दोनों ही चीज़ें आपको बच्चों आसान है आपके लिए। central idea याद करेंगे तो भी आसान है और पोएम याद करेंगे तो भी आसान है, ठीक है। तो आइए आज हम पहले चैप्टर का central idea देख लेते हैं और तीन नंबर पक्का करते हैं। तीन नंबर आपका फिक्स हो जाएगा अगर आपने ये central idea याद कर लिया। बोर्ड एग्जाम में आपका English में तीन नंबर आसानी से आप ऑब्टेन कर पाएंगे, ठीक है। देखिए क्वेश्चन किस तरह से पूछता है central idea का, पहले ये चीज़ आप ध्यान से देखिए। क्वेश्चन कुछ इस तरह से पूछेगा बच्चों, give the central idea of the poem the fountain, यानी कि ये जो the fountain है इसके जगह पे और क्वेश्चंस भी आएंगे। तो इस तरह से अगर क्वेश्चन पूछ रहा है, यानी कि ये पूछ रहा है कि the fountain का central idea क्या होगा। ये चीज़ें जो आप लोग को दिख रही है पेपर कोड है जो प्रीवियस ईयर का आए हुए हैं, आप देख सकते हैं कि कितनी बार पूछा जा चुका है the fountain का central idea, इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फव्वारा कविता का मुख्य भाव बताइए। फव्वारा कविता है the fountain और central idea का मतलब होता है मुख्य भाव, यानी कि केंद्रीय भाव इसका क्या होगा, दीजिए या बताइए। क्लियर है? ठीक है। तो इसका मुख्य भाव जो है बच्चों, हमने आप लोग को क्या बताया है, इसका ट्रांसलेशन तो बता ही दिया है पूरे चैप्टर का, आप उसे एक बार अच्छी तरह से पढ़ लीजिए, उसके बाद उसको वही चीज़ जो इसमें है वही चीज़ मेंशन कर देनी है। The fountain always looks happy and beautiful, simple सी बात है। जो फव्वारा सदैव प्रसन्न और सुंदर दिखाई देता है। It has natural energy and nobody can tame it. We should like the fountain always keep fresh and changing the and at steady. We should aspire the higher things, यानी कि इसमें स्वाभाविक शक्ति होती है, नेचुरल एनर्जी, ठीक है, और कोई भी इसे निस्तेज नहीं कर सकता। फव्वारा में क्या करता है बच्चों, फाउंटेन ऑलवेज कीप फ्रेश, हमें क्या करता है, सदैव की भांति ताजा, परिवर्तनशील किंतु स्थिर होना चाहिए। सारी चीजें सिखाता है। हमें उच्च चीजों की आकांक्षा नहीं करनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे उच्च चीजों की आकांक्षा करनी चाहिए। यहाँ पे सारी चीजें आप लोग को फव्वारा से सीखने को मिल रहा है। सो डियर स्टूडेंट्स, सिर्फ और सिर्फ इतना ही है आप लोग का क्या ठीक है, इसका central idea अगर आप इतना याद कर लेते हो तो आपको पूरे के पूरे तीन नंबर मिल जाएंगे बोर्ड एग्जाम में। तो देर न कीजिए, जल्दी आप लोग इसे अपने कॉपी पे लिखकर याद कर डालिए। तीन लाइनों का, ढाई लाइनों का सिर्फ है और तीन नंबर का आपका ये मिलने वाला है बोर्ड एग्जाम में। ठीक है, चलिए मिलते हैं एक नई क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। लेकिन एक चीज़ वही यूजुअली आपसे अपील है कि अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।